Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही टेस्टी, इजी और हेल्दी रेसिपी जो कि है chowmein style sevai. आप इसे अपने घर पर ब्रेकफास्ट में बनाइए या शाम को नाश्ते में बनाइए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। बनाना बहुत आसान है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। कुछ टिप्स और ट्रिक्स है, इसके लिए आप वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। इसे हमने बिल्कुल खिले खिले तरीके से बनाया, हर एक दाना इसका अलग अलग है। तो आप इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यह हमने कढ़ाई में लिया है एक चम्मच ऑयल, यह हमने लिया है एक कप जवे। ये देखिए पहले से भुने हुए होते हैं, मैं यहाँ जवे भी बोल सकती हूँ क्योंकि हम इन्हें जवे बोलते हैं, सेवई भी बोलते हैं। तो ये हमने इसमें डाल दिए, पहले से भुने हुए हैं, लेकिन हम इसे और थोड़ा सा भूनेंगे करीब तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर। इससे क्या होगा, ये बिल्कुल खिले खिले बनेंगे। वैसे बनेंगे अगर आप इसे नहीं भी भूनेंगे तो, पर इतना अच्छे से नहीं बनेंगे। इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और ये बिल्कुल खिले खिले बनते हैं। जब इसका हल्का सा कलर और चेंज हो जाए तो आप देखेंगे यहाँ ये भुनकर तैयार हो गए हैं। और अब हम डालेंगे इसमें पानी। तो जैसे हमने एक कप लिया है तो हम इसमें डालेंगे तीन कप पानी, उसका तीन गुना डालते हैं। पानी आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं, चार कप भी डाल सकते हैं। पानी थोड़ा ज़्यादा ही होना चाहिए ताकि ये अच्छे से हो जाए। अब हम बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको होने देंगे। आप बीच में चेक कर लेना तीन से चार मिनट बाद कि ये हो जाएंगे। एट्टी परसेंट ही हमें इसे कुक करना है, ओवर कुक नहीं होना चाहिए। और अब आप देखेंगे ये फूल गए हैं और इसे आप हल्का सा इस तरीके से चेक कर सकते हो, ये टूट जाएगा, लेकिन हल्का सा एट्टी परसेंट कुक किया है तो उस हिसाब से ही रहेगा। और अब हम इसका ये पानी इससे अलग कर लेते हैं और ये पानी को हम निकाल देंगे। अब इसके ऊपर कोई ठंडा पानी नहीं डालना, कुछ भी नहीं डालना है, इसको ऐसे ही रहने देना। पाँच से सात मिनट तक पानी अच्छे से निकल जाएगा। यहाँ आप देखेंगे इसका पानी निकल गया है और इसका हर एक दाना अलग-अलग है। यह हमने कढ़ाई में लिया है एक बड़ा चम्मच ऑयल, इसमें हम डालेंगे गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी इस तरीके से कटी हुई। फ्लेम को अप कर देना मीडियम टू हाई और इसे लगातार चलाते हुए हमें हल्का सा भूनना है, हल्का सा क्रिस्पी होने देना है। चाउमीन में या मैगी में या किसी भी नूडल्स में जब सब्जियों को भूनते हैं तो आपने देखा होगा उसका क्रिस्पीनेस टेस्ट रहता है, ओवरली कुक्ड नहीं होती हैं, हल्का सा इसी तरीके से रहती हैं। और यहाँ ये हो गई हैं। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमारी सेवई तैयार हो गई है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे दो चम्मच विनेगर। फ्लेम को लो रखना है ये सभी चीज़ें डालते वक्त, और एक चम्मच सोया सॉस। और अब हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम था, और ये नमक स्वाद अनुसार, और काली मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से भूनते हुए मिक्स करते जाएंगे और इसी तरीके से भूनते जाएंगे, जैसे कि आपने स्ट्रीट पर देखा होगा।
हमने सेवई को बिल्कुल चाउमीन स्टाइल में बनाया है, सेम प्रोसेस है, इसका टेस्ट भी बिल्कुल चाउमीन वाला आता है। तो आप इसे अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आप देखेंगे इसका हर एक दाना बिल्कुल अलग-अलग बना है। तो उन्हीं बातों का ध्यान रखना जो भी मैंने आपको बताया है, तो सेम आपका वही बनेगा। अगर आप इसे नहीं भूनेंगे तो थोड़ा सा चिपका चिपका भी बन सकता है। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। तो यहाँ तैयार है हमारी chowmein style sevai. आप इस रेसिपी को अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगी। यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.